चीज जो एक लीडर को अपने अंदर बिल्ड करना जरूरी है, लक्षण। और वो लक्षण क्या है? उसके लोग। आपकी सबसे बड़ी संपत्ति अगर कोई है ना इस दुनिया में, तो वो है आपके लोग, आपकी टीम। जिनकी है उनके लिए बेहतर, जिनकी नहीं है उनको बनानी पड़ेगी, क्योंकि वही सबसे बड़ी एसेट्स है। क्यों यहां पर बताया गया है, create a environment of mutual, क्या लिखा है? एडवांटेज। किस चीज का? If you grow we all benefits. अगर हम ग्रो हो गए और हमारी टीम में सभी लोगों को पता चलेगा कि कंपनी भी ग्रो होगी, आप भी ग्रो होगे और हम भी ग्रो होगे, तब जाकर सभी लोग उस ग्रोथ माइंडसेट के ऊपर काम करेंगे। कितने लोग यहां बैठे पता है उनकी कंपनी को कि आप अपनी कंपनी का क्या विजन बनाकर बैठे हो? कितने लोगों को पता है? आपकी टीम में क्या सभी लोगों को पता है कि आपका विजन क्या है? नहीं पता। तो सिंपल है, आपके विजन के लिए फिर काम कौन करेगा? आप खुद ही करोगे, लोग थोड़ी करेंगे। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अब हमें समझना पड़ेगा कि क्या हमें करने की जरूरत है या लोगों के ऊपर क्या उम्मीद रखने की जरूरत है। तो सबसे पहली उम्मीद रखनी है, एवरीवन वांट्स फील स्पेशल। हमारे लोग हमसे ये उम्मीद रखते हैं कि हम उनको स्पेशल फील करवाएं। दूसरा, हमारे लोग एवरीवन वांट टू अप्रिशिएट, लोग चाहते हैं कि उनकी प्रशंसा हो, क्योंकि आज अगर ये सारा बेहतर मैनेजमेंट अगर हुआ है और इतना सक्सेसफुल प्रोग्राम अगर हम कर रहे हैं तो ये मेरी अकेले की मेहनत नहीं है। ये सारे स्टैंडी जो अभी आप लोगों को यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं वो सारे डेवलप करने का काम यहाँ पर जो सुबह से अभी तक खड़े हैं उस पर्सन ने किया हुआ है, क्योंकि उसकी वो मास्टरी है। ये पूरा प्रेजेंटेशन तैयार करना, तो पूरा प्रेजेंटेशन तैयार करने वाले एक मैम हमारे साथ बैठे हैं जिन्होंने इतना बेहतर प्रेजेंटेशन तैयार किया है। मेरा काम तो क्या है, ये जो चीज़ है वो आपके सामने प्रेजेंट करना। आपको बुलाने के लिए मैडम पीछे बैठे हैं जिन्होंने बार बार परेशान किया है, सुबह सुबह आपको फोन कर फॉलोअप लेके, सर निकड़ा के नहीं, निकड़ा के नहीं, तो उनकी वो जिम्मेदारी थी कि आपको यहां तक लेकर आना। और ये पूरी टीम मिलकर अब आपका फॉलोअप लेगी, आपने होमवर्क किया कि नहीं किया। तो ये एक टीम वर्क है, मेरा ये कहने का पर्पस है। तो मैं जो नहीं कर सकता हूं ना, वो सारे लोग मिलकर कर सकते हैं, और मैं सब कुछ करने जाऊंगा तो ये वाला बेहतर मैं नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि मेरा टाइम उधर चला जाएगा। तो सबका एक रोल है और सबको अपना रोल प्ले करना है।
क्लियर है? ओके। और हर बंदा क्या चाहता है? Honesty with people, take about their dreams and help to achieve their dreams. आपकी टीम में लोग काम ही इसलिए करने के लिए आते हैं कि उनको पता नहीं है उनके सपने कैसे पूरे हो गए, आपको मदद करना है और आपको उनको गाइड करना है, चल हम मिलकर उसको पूरा करते हैं। तो एक होमवर्क आप लोगों के पास रहेगा, आपकी टीम के लोगों के साथ वन टू वन करके उनके क्या पर्सनल एंड प्रोफेशनल गोल है वो जानो, लिखो। अगर आपके पास टीम है तो वो अपनी लाइफ में क्या चाहते हैं वो अगर आपको पता चल गया तो आप वो सब कुछ उनसे करवा पाओगे और उनको दिला पाओगे जो उनको चाहिए। लेकिन आपको ही क्लियर नहीं है कि आपकी टीम के लोगों को क्या चाहिए, तो आप दोगे क्या और आप लोगे क्या? क्लियर? क्योंकि ये हर पर्सन की रिक्वायरमेंट है उसको ग्रो होने के लिए। नेक्स्ट एक्टिविटीज नंबर 14 और पेज नंबर रहेगा 44। यहां पर आपको बताया गया है कि आप अपनी टीम के डेवलपमेंट के लिए करते क्या है और साथ में यह भी रेकमेंड किया है कि एटलीस्ट इतना तो आपको करना चाहिए, तब मैं ये मानूंगा कि आप अपने टीम की टेक केयर करते हो या उनकी संभाल करते हो। एच डब्ल्यू कर दीजिए, होमवर्क के अंदर आपको वो चेक करना रहेगा। नेक्स्ट आगे, अब हमने यहां पर देखा कि एक लीडर के पास कौन से लक्षण होने चाहिए और छह लक्षण हमने देखे। तो सबसे पहला कौन सा था
R and D.
लक्षण?
Influence.
इंफ्लुएंस करना, प्रभावित करना। दूसरा कौन सा था? प्रायोरिटी सेट करने वाला। तीसरा,
Creating positive change.
चौथा, पांचवा और छठा।
Problem solving. Integrity and honesty. Principles for developing your most
तो इतनी चीजें जो है वो आपको अपने अंदर ये गुण विकसित करने हैं अगर आपको संपूर्ण होना है तो। और इससे पहले मैंने छह नॉलेज के ऊपर बात की, self knowledge, company knowledge, industry knowledge, product knowledge, team knowledge, competitor knowledge. तो ये नॉलेज के ऊपर बात हुई एज अ लीडर अगर हमें बिल्ड होना है तो। क्लियर है यहां तक? आगे बढ़ते हैं। एक बहुत ही अच्छा थॉट है और एक बहुत ही अच्छे पर्सन ने लिखा है। क्या लिखा है?
Leadership is the challenge to be something more than average.
Leadership जो है वो एक चैलेंज है, और वो चैलेंज क्या है कि जो समथिंग हम करते हैं ना वो मोर देन एवरेज होना चाहिए। मतलब आपकी क्षमता के हिसाब से आप में से अच्छी चीजों को बाहर निकालना ये एक लीडर का काम है। और leadership उसी को कहा जाता है कि एवरेज पर्सन में से भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी काम करवाए, कि वो था एवरेज लेकिन वो बन गया महान। तो वो बिल्ड करने का काम एक लीडर का होता है, एक leadership का होता है।